आज आम आदमी पार्टी के जितने कांसलर्स जीत के आये हैं उन सब लोगों के साथ मीटिंग हुई सब लोगों के साथ अच्छा इंटरेक्शन हुआ और उन्हें एक ही मेसेज मैंने दिया है कि आपको बहुत इमांदारी से काम करना है जिस तरह से भारतिय जंता पार्टी का 15 साल का शाथन पूरी तरह से भ्रष्टाचार में लिप्त था और उनके कई कांसलर जो है वो आम आदमी से काम कराने के पैसे लेते थे जंता ने उसके खिलाफ गुसे में आके आम आदमी पार्टी को वोट दिया आम आदमी पार्टी के खिलाफ इन्होंने इतने शड़ेंत रचे हमारा character assassination करने के लिए जूटे जूटे वीडियो जूटे जूटी चिठियां जूटे जूटे आरोप सारी agencies लगाई गई लेकिन उसके बावजूद भी जनता ने इन पर भरोसा ने किया और जनता ने का नहीं ये लोग इमानदार लोग हैं ये कट्टर इमानदार हैं हम इनको वोट देंगे तो आज मैंने सभी counselors को कहा कि आपको इस भरोसे को अगले पांच साल में और सुद्रड करना है आपने अपने आचरन से और अपने काम से जनता का विश्वास जीतना है और दूसरा बड़ी विनमरता के साथ सबसे पेश आना है गुसा नहीं करना किसे से करोड के 2 करोड लोग आम आदमी पार्टी के होंगे किसी पार्टी का नहीं बचेगा हम अपने काम से और अपने आचरन से सबका दिल चीते हैं तो क्या यह माना जाए कि सख्त action लेते भी हैं और लेंगे भी मैंने सब को यह कहा कि अगर आप सोचो कि आपने पैसे लिए और किसी को पता नहीं चला सबसे पहले तो उपर वाले को पता चलता है और उपर वाला कभी माफ नहीं करता प्रकृती कभी माफ नहीं करती आप यह सोचों कि मैं ले लूँगा और तो प्रकृती कभी माफ नहीं करती और जिस दिन पकड़े गए आप भी बर्बाद हो जाओग कि नए ने कांसिलर्स हैं उनको कई लोगों को पता नी चलेगा यह काम करवाने के लिए कहां जाएं प्रक्रिया क्या होती है प्रसीजर क्या होती है अब वो सीधे मुझे फोन कर नहीं सकते उनको यह समझ नहीं किसको फोन करें तो हमने चार पार्ट में दिल्ली को बाड़ दिया और अतीशी अदिल दुर्गेश और सौरव के जूटी लगाई यह उनके साथ हम लेकर बड़ी चर्चा है और बीजेपी उदर कह रही कि हम अपना मेयर बनाएंगे तो यह जो बयान है इस तरह से आप देख कारवाई करेंगे और जब से आमादमी पार्टी की सरकार आई यह बड़े स्तर के उपर बहुत बड़े बड़े गैंक्स्टर पकड़े गए पंजाब के अंदर और बहुत बड़े-बड़े जो पुरानी पार्टीयों के संड्रक्शन में लोग काम कर रहे थे वो सब पकड़े गए हैं तो इसकी खिलाब भी सक्से सक्ट एक्शन लिया जाएगा